Hello guys and very very welcome to this channel Kids English Connection. Guys आज की ये वीडियो मैंने आपके डिमांड में ही बनाई है। इस वीडियो में आप कुछ वोकैब्स के बारे में जानेंगे, यानी कि वो वोकैब्स जो आप करते तो हैं पर आपको उनकी English नहीं पता होती, तो कुछ उन्हीं words के English आप जानेंगे इस वीडियो में। सो फ्रेंड्स, इस वीडियो को पूरा ज़रूर से देखिएगा। फ्रेंड्स चलिए स्टार्ट करते हैं। सो लेट्स गेट गोइंग। तो हमारा फर्स्ट वोकैब है छीलना। जैसे कि आप किसी चीज़ को छीलते हैं, आप ऑरेंज को छीलते हैं, एप्पल को छीलते हैं या फिर किसी भी चीज़ को छीलते हैं, तो उसे आप बोलिए English में peel, P double E L, peel. Peel मतलब छीलना। सो नेक्स्ट है हमारा सेकना। जैसे कि आप कोई चीज़ सेकते हैं, जैसे कि रोटी सेकते हैं या फिर कुछ भी सेकते हैं, तो उसे आप कहिए bake, B A K E, bake. Bake मतलब सेकना। नेक्स्ट is बेलना। कुछ भी बेलते हैं तो उसे आप बोलिए roll out, R O double L roll, O U T out, roll out मतलब कि बेलना। तो हमारा नेक्स्ट वोकैब है गूंथना। तो आटा सानने को आप गूंथना बोलते हैं ना, तो गूंथना की English होती है नीड। जैसे आप कभी-कभी ये भी बोलते हैं नीड अ डफ, मतलब कि आटा सानो। तो यहाँ पे गूंथना मतलब होता है knead, K N E A D, knead. पलटना, तो पलटना को आप English में बोलिए flip, F L I P, flip. डालना, तो डालना जैसे आप कुछ डालते हैं किसी भी चीज़ में, तावे में या फिर किसी भी चीज़ में कुछ डालते हैं, तो उसे आप English में बोलिए pour, P O U R, pour. Pour मतलब होता है डालना। नेक्स्ट is मिलाना। मिलाना मतलब होता है mix, M I X, mix. पीसना, जैसे कि आप कोई चीज़ पीसते हैं, चटनी पीसते हैं या फिर कुछ भी पीसते हैं, तो उसे आप English में बोलिए grind, G R I N D, grind मतलब कि पीसना। नेक्स्ट is घोलना या फिर घुलाना, तो इसकी English होती है dissolve, D I double S O L V E, dissolve मतलब कि घोलना। नेक्स्ट is छिड़कना। जैसे आप सब्जी में धनिया छिड़कते हैं या फिर कुछ भी छिड़कते हैं तो आप बोल सकते हैं sprinkle, S P R I N K L E, sprinkle मतलब कि छिड़कना। नेक्स्ट is पिघलना या फिर पिघलाना, तो इसे आप बोलिए M E L T, melt. Melt मतलब होता है पिघलाना या फिर पिघलना, ठीक है। नेक्स्ट is चलाना। चलाना जैसे कि आप कुछ चलाते हैं तो उसे आप बोल सकते हैं stir, S T I R, stir. Next is निचोड़ना। इसकी English होती है squeeze, S Q U double E Z E. तो स्क्वीज मतलब होता है निचोड़ना, जैसे कि नींबू निचोड़ना या फिर कुछ भी। नेक्स्ट is फेंटना। तो फेंटना को आप बोलिए whisk, W H I S K, whisk मतलब कि फेंटना।
नेक्स्ट इज़ छानना। जैसे आप टी छानते हैं या फिर मिल्क छानते हैं, मतलब कोई आप लिक्विड चीज़ छानते हैं तो उसे आप बोलिए strain, S T R A I N, strain. और अगर आप जैसे आटा हो गया, मैदा हो गया, ये सब चीज़ छानते हैं तो उसे आप बोलिए English में S I F T, sift, मतलब कि छानना। तो लिक्विड के लिए स्ट्रेन एंड नॉन लिक्विड के लिए सिफ्ट, ओके। अब हमारा नेक्स्ट है सजाना। जैसे कि आप बहुत सारे सैलड्स एक प्लेट में सजा दें तो उसे आप बोलिए garnish, G A R N I S H, garnish. तो कुछ भी सजाइए आप, कुछ भी खाने की चीज़ सजाइए तो उसे आप बोलिए English में गार्निश, ओके। नेक्स्ट है हमारा काटना। कुछ भी आप काटते हैं तो उसे आप बोलिए chop, C H O P, chop. Next is घिसना, तो इसे आप English में बोलिए grate, G R A T E, grate. So next है तलना। आप कुछ तलते हैं तो आप उसे बोलिए fry, F R Y, fry, okay. अब अगर आप कुछ भूनते हैं, भूनना का मतलब होता है roast, R O A S T, roast मतलब कि भूनना। तो तलना मतलब होता है फ्राई एंड भूनना मतलब होता है रोस्ट। नेक्स्ट है हमारा छौंकना। जैसे आप सब्जी छौंकते हैं या फिर कुछ भी छौंकते हैं तो उसे आप बोलिए season, S E A S O N, season, okay. Next is मथना। तो मथना को आप English में बोलिए churn, C H U R N, churn मतलब कि मथना। नेक्स्ट is जमाना। जैसे आप दही जमाते हैं या फिर कुछ भी जमाते हैं तो उसे आप बोलिए सेट, एस ई टी। तो सेट मतलब होता है जमाना, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट वोकैब के तरफ। तो नेक्स्ट वोकैब है हमारा उबालना। तो उबालना मतलब होता है बॉयल, ठीक है। नेक्स्ट इज उफनना। तो उफनना जैसे आप मिल्क रखते हैं तो वो बाहर आने लगता है तो उसे हम कहते हैं उफनना। और उफनना का English होता है boil over, B O I L, boil, O V E R, over, boil over. Next is कूटना। तो कूटना की English होती है T A M P, tamp, ठीक है। तो नेक्स्ट है हमारा मसलना। कुछ आप मसलते हैं तो उसे आप बोलिए mash, M A S H, mash. Next is बीनना। तो बीनना की English होती है पिक, पी आई सी के। जैसे आप चावल बीनते हैं या फिर कुछ भी बीनते हैं तो उसे आप बोलिए P I C K, pick, okay. Next is भिगोना। जैसे आप आलमंड भिगोते हैं तो उसे आप बोलिए soak, S O A K, soak मतलब कि भिगोना। नेक्स्ट इज लगाना।
जैसे आप रोटी में मक्खन लगाते हैं या फिर ब्रेड में मक्खन लगाते हैं तो आप बोलते हैं मक्खन लगाओ, मतलब लगाना। तो लगाना की English होती है spread, S P R E A D, spread मतलब कि लगाना। नेक्स्ट है हमारा ढकना। ढकना मतलब होता है cover, C O V E R, cover. Okay guys, all right guys, आज के लिए बस इतना ही। तो आज का हमारा क्विज है भूनना, मथना एंड छौंकना। तो ये तीनों की English क्या होती है मुझे आप कमेंट में लिख के ज़रूर से बताइएगा। तो आज का हमारा ये क्विज है एंड I hope कि ये वीडियो आपको बहुत यूज़फुल लगी हो। एंड गाइज, अगर आपने इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है अभी तक तो जल्द से जल्द कर दीजिए। So friends, I will see in the next video. Keep learning and keep practicing. Bye bye.